स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future Classes में। दोस्तों इस वीडियो में संख्या पद्धति से सम तथा विषम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना सीखेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे सम गुणनखंडों की संख्या क्या होती है, विषम गुणनखंडों की संख्या क्या होती है, इसे सॉल्व करने का बेसिक तरीका क्या है, ट्रिक के माध्यम से सम गुणनखंडों की संख्या तथा विषम गुणनखंडों की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं सम गुणनखंडों की संख्या क्या होती है। इसे हम क्वेश्चन के माध्यम से समझेंगे। जैसे क्वेश्चन है दोस्तों सौ, सौ के कुल सम गुणनखंडों की संख्या क्या है। इसका मतलब है सौ में टोटल ऐसी कितनी सम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, उनकी संख्या ही सम गुणनखंडों की संख्या होगी। जैसे सौ के विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना है तो सौ में कितनी विषम संख्याओं से पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, उनकी संख्या ही विषम गुणनखंडों की संख्या होगी। जैसे दोस्तों सौ है, ठीक है, तो एकदम डिटेल में हम समझेंगे। देखिए सौ में एक से भाग दिया जा सकता है पूरा पूरा, दो से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, चार से भाग दिया जा सकता है, पाँच से भाग दिया जा सकता है, दस से भाग दिया जा सकता है, बीस से भाग दिया जा सकता है, पच्चीस से भाग दिया जा सकता है, पचास से भाग दिया जा सकता है और सौ से भाग दिया जा सकता है। सौ में टोटल इतनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। इन संख्याओं में दोस्तों कितनी सम संख्याएँ हैं जिनके द्वारा सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, तो दो से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, दो एक सम संख्या है, चार से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है और चार एक सम संख्या है, दस से पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, बीस से पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, पचास से पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है और सौ से पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है। और ये सभी संख्याएँ सम संख्याएँ हैं, ठीक है। तो कितनी सम संख्याओं से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, तो एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और छः। यानी दोस्तों सौ के कुल सम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, छः है। यानी छः सम संख्याओं से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है। तो दोस्तों सम गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी, छः होगी। और यही दोस्तों क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। यह हो गया दोस्तों सम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने का बेसिक तरीका। अब हम दोस्तों विषम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करते हैं। सौ में एक से पूरा पूरा भाग चला जाएगा, दो से, चार से, पाँच से, दस से, बीस से, पच्चीस से, पचास से और सौ से, ठीक है, और किससे भाग चला जाएगा, सौ से भाग चला जाएगा। तो दोस्तों अब हमें निकालना है विषम गुणनखंडों की संख्या। देखिए दोस्तों एक क्या है, विषम संख्या है, ठीक है, एक से सौ में पूरा पूरा भाग चला जाएगा, पाँच से सौ में पूरा पूरा भाग चला जाएगा और पाँच एक विषम संख्या है, पच्चीस से सौ में पूरा पूरा भाग चला जाएगा और पच्चीस एक विषम संख्या है। तो कितनी विषम संख्याओं से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, तो एक, दो और तीन, ठीक है, तीन विषम संख्याओं से सौ में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है। तो सौ के विषम गुणनखंडों की कुल संख्या कितनी होगी, तो तीन हो जाएगी और यही दोस्तों क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी सौ में टोटल कितनी विषम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, तो तीन विषम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। यह हो गया दोस्तों इसका बेसिक तरीका, लेकिन इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। अब हम आपको ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करना सिखाएंगे, तो ध्यान से समझिएगा। जैसे दोस्तों सौ के सम गुणनखंडों की कुल संख्या ज्ञात करना है तो हम सौ लिख लेंगे। दोस्तों जिस भी संख्या के सम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करनी है तो उसको सबसे पहले घातांक के रूप में बदलेंगे, यानी घात के रूप में बदलेंगे, और जिसका आधार अभाज्य संख्या होना चाहिए। तो सौ को घात के रूप में बदलेंगे तो किस प्रकार बदलेंगे, दो का स्क्वायर हो जाएगा गुणे पाँच का स्क्वायर, ठीक है। यह दोस्तों क्या बनाएगा, सौ बनाएगा, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा गुणे पाँच का स्क्वायर पच्चीस चौका सौ हो जाएगा। देखिए दोस्तों संख्याएं घात के रूप में हो गई हैं और जिनका आधार अभाज्य संख्या है, ठीक है, संख्याओं को आपको घात के रूप में बदलना है और जिसका आधार अभाज्य संख्या होना चाहिए, ठीक है। देखिए आधार दो क्या है, अभाज्य संख्या है, पाँच क्या है, अभाज्य संख्या है। अगर दोस्तों आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाए, अगर आप सम गुणनखंडों की संख्या निकाल रहे हैं तो दो की जो घात होगी, ठीक है, दो की जो घात होगी उसको वैसे का वैसा लिख देंगे। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्या होंगी उनकी जो घात होगी उसमें आप एक जोड़ करके गुणा कर देंगे। तो देखिए यहाँ पाँच क्या है, अभाज्य संख्या है और इसकी घात दो है, तो दो में एक जोड़ करके गुणा कर देंगे। दो की घात क्या है, दो, ठीक है, दो की घात जो कुछ भी होगी उसको वैसे का वैसा लिख देंगे। अदर आधार में जो अभाज्य संख्या होगी उसकी घात जो कुछ भी होगी उसमें एक जोड़ करके गुणा कर देंगे। तो दो में एक जोड़ेंगे तीन हो जाएगा, तीन दूना छः हो गया, ठीक है। देखिए दोस्तों ट्रिक के माध्यम से भी सौ में सम गुणनखंडों की संख्या क्या आया है, तो छः आया है। अब हम विषम गुणनखंडों की संख्या निकालते हैं। जैसे सौ है तो सौ को आप घात के रूप में बदलेंगे तो दो का स्क्वायर गुणे पाँच का स्क्वायर के रूप में बदलेंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए आधार को आप क्या करेंगे, अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे और संख्याओं को घात के रूप में बदलेंगे, यानी घातांकी रूप में बदलेंगे जिसका आधार अभाज्य संख्या होना चाहिए। अगर दोस्तों आप विषम गुणनखंडों की संख्या निकाल रहे हैं जिसका आधार दो होगा उस पूरे को छोड़ देंगे, जिसका भी आधार दो होगा उस पूरे को छोड़ देंगे। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्याएँ होंगी उनका जो घात होगा उसमें एक जोड़ करके गुणा कर देंगे। यहाँ केवल पाँच ही एक आधार में अभाज्य संख्या है और इसकी घात दो है तो दो में एक जोड़ देंगे तो दोस्तों यहाँ से क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। यानी सौ में कुल विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है तो तीन है। देखिए दोस्तों बेसिक तरीके से भी तीन आया और ट्रिक के माध्यम से भी तीन आया। उम्मीद करते हैं दोस्तों इस पूरे कॉन्सेप्ट को एकदम आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है 700 के सम गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी तथा 700 में विषम गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होगी उसे निकालते हैं। दोस्तों अब हम इसमें डायरेक्ट ट्रिक अप्लाई करेंगे क्योंकि हमने ट्रिक आपको बता दिया है तो डायरेक्ट हम क्या अप्लाई करेंगे, ट्रिक अप्लाई करेंगे। बेसिक तरीके से सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा समय लग जाएगा। देखिए दोस्तों 700 है, ठीक है, तो 700 को आप घातांकी रूप में बदलेंगे यानी घात के रूप में बदलेंगे और जिसका आधार अभाज्य संख्या होना चाहिए। तो 700 को हम क्या लिख सकते हैं, सात गुणे सौ लिख सकते हैं और 100 को हम दो का स्क्वायर गुणे पाँच का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों सभी संख्याएँ घातांकी रूप में बदल गई हैं और इनका आधार अभाज्य संख्या के रूप में है, ठीक है। अगर दोस्तों आप सम गुणनखंडों की कुल संख्या निकाल रहे हैं तो दो की जो घात होगी उसको वैसे का वैसा लिख देंगे। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्या होंगी उनका जो घात होगा उसमें आप एक जोड़ लेंगे, ठीक है। देखिए सात की घात एक है तो इसमें एक जोड़ लेंगे गुणे, देखिए पाँच की घात दो है तो दो में एक जोड़ करके बस आप गुणा कर देंगे, ठीक है। तो एक में एक जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, गुणे यहाँ दो है तो दो लिख देंगे, गुणे दो में एक जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह हो जाएगा। यानी दोस्तों सात सौ में कुल समगुणनखंडों की संख्या कितनी है तो बारह है। आपको करना क्या होगा, जो संख्या दी गई होगी उसको आपको घातांकी रूप में बदलना होगा और जिसका आधार अभाज्य संख्या के रूप में होना चाहिए, दो की जो घात होगी उसको वैसे का वैसा लिख देंगे। अदर जितनी भी घात होंगी, अभाज्य संख्या की अदर जितनी भी घात होंगी उसमें आप एक जोड़ लेंगे और आपस में गुणा कर देंगे। तो यहाँ से दोस्तों 700 के समगुणनखंडों की संख्या क्या आया तो 12 आया। अब हम निकालते हैं 700 में विषम गुणनखंडों की कुल संख्या क्या है तो दोस्तों 700 है, 700 को हम घातांकी रूप में बदलेंगे तो 7 की घात एक गुणे दो का स्क्वायर गुणे पाँच के स्क्वायर के रूप में बदलेंगे। अगर आप विषम गुणनखंडों की संख्या निकाल रहे हैं तो दोस्तों जिसका आधार दो होगा, ठीक है, जिसका आधार दो होगा या सम संख्या होगा, ठीक है, जिसका आधार दो होगा या सम संख्या होगा उसको छोड़ देंगे, ठीक है, जिसका आधार दो होगा या सम संख्या होगा उसको छोड़ देंगे। अदर जितनी भी आधार में संख्याएँ होंगी अभाज्य संख्याएँ, उनकी जो घात होगा, ठीक है, जो घात होगा उसमें एक जोड़ लेंगे और गुणा कर देंगे। पाँच एक अभाज्य संख्या है और इसकी घात क्या है, दो है, तो दो में एक जोड़ लेंगे और गुणा कर देंगे, ठीक है। तो एक में एक जोड़ेंगे दो हो जाएगा, गुणे दो में एक जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा, और दोस्तों तीन दूनी छः, यानी दोस्तों 700 में कुल विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, छः है। यानी दोस्तों 700 में टोटल कितनी विषम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, तो छह विषम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। सबसे पहले आप संख्या को घातांक के रूप में बदलेंगे और जिसका आधार अभाज्य संख्या के रूप में होना चाहिए, जिसका आधार दो हो या सम संख्या हो तो उस पूरे को छोड़ देंगे, ठीक है। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्याएँ होंगी उनकी जो घात होगा उसमें एक जोड़ लेंगे और गुणा कर देंगे, ठीक है। एक जोड़ करके आपस में गुणा करेंगे तो एक में एक जोड़ेंगे दो हो जाएगा, गुणे दो में एक जोड़ेंगे तीन हो जाएगा, यानी दोस्तों तीन दूना छः, यानी दोस्तों विषम गुणनखंडों की कुल संख्या 700 में कितनी है, छः है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सम गुणनखंडों की कुल संख्या ज्ञात करना है, बारह की घात दस गुणे पंद्रह की घात बीस, और दोस्तों विषम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना है बारह की घात दस गुणे पंद्रह की घात बीस में। जब भी दोस्तों संख्याएँ घातांकों के रूप में दी गई हों तो सबसे पहले उसके आधार को चेक करेंगे, क्या आधार अभाज्य संख्या के रूप में है। अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में है तब तो ठीक है, अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में नहीं है तो सबसे पहले आप आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों बारह की घात दस है तो बारह को हम क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर गुणे तीन लिख सकते हैं, बारह हो जाएगा, पूरे की घात क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, पंद्रह है, पंद्रह को हम तीन गुणे पाँच लिख सकते हैं और पूरे की घात क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ से अलग अलग तोड़ देंगे तो ए की पावर यम की पावर एन यानी घात का गुणा हो जाएगा आपस में, तो दो की घात दो दहमा बीस हो जाएगा गुणे तीन की घात दस हो गया, ठीक है। अलग अलग तोड़ेंगे तो तीन की घात बीस हो जाएगा गुणे पाँच की घात बीस हो गया, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाए, ठीक है, अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाए, थोड़ा सा इसको और सिंपल कर लेते हैं, इन दोनों का आधार समान है और गुणा का चिन्ह लगा है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, तो दो का घात बीस हो गया गुणे तीन की घात दस और बीस मिलकर तीस हो जाएगा गुणे पाँच की घात बीस हो गया। अगर दोस्तों आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाएं और आप सम गुणनखंडों की संख्या निकाल रहे हैं तो दो की घात जो कुछ भी होगा उसको वैसे का वैसा लिख देंगे। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्याएं होंगी उनका जो भी घात होगा, ठीक है, जो भी घात होगा उसमें आप एक जोड़ लेंगे, ठीक है, और आपस में गुणा कर देंगे, ठीक है। तो गुणा कर देते हैं इसको दोस्तों, सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से बीस हो जाएगा गुणे तीस में एक जोड़ेंगे तो इकतीस हो जाएगा, गुणे बीस में एक जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब आप इसका गुणा कर लेंगे तो दोस्तों यहाँ जो आएगा वही क्या होगा दोस्तों, दस की घात बारह गुणे पंद्रह की घात बीस में सम गुणनखंडों की कुल संख्या होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप इसे आसानी से समझ गए होंगे। अब हम चलिए निकालते हैं विषम गुणनखंडों की कुल संख्या कितनी होगी। तो सबसे पहले दोस्तों आधार को आप चेक करेंगे क्या अभाज्य संख्या के रूप में है। अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में नहीं है तो आप उसे चेंज करेंगे। देखिए दोस्तों इसी क्वेश्चन को, वही क्वेश्चन यहाँ पर भी है, हमने इसको आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदला तो यहाँ पर क्या आया दोस्तों, दो की घात बीस गुणे तीन की घात तीस गुणे पाँच की घात बीस आया, ठीक है। अगर दोस्तों आप विषम गुणनखंडों की संख्या निकाल रहे हैं जिसका आधार दो होगा, ठीक है, जिसका आधार दो हो या कोई सम संख्या हो उस पूरे को छोड़ देंगे, ठीक है, उस पूरे को छोड़ देंगे। अदर जितनी भी आधार में अभाज्य संख्याएं होंगी उनका जो घात होगा उसमें एक जोड़ करके आपस में गुणा कर देंगे। तो तीन की घात तीस है तो तीस में एक जोड़ लेंगे गुणे पाँच की घात बीस है तो बीस में एक जोड़ लेंगे और इसका आपस में गुणा कर देंगे। तो तीस में एक जोड़ेंगे इकतीस हो जाएगा, गुणे बीस में इक्कीस, बीस में एक जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस इक्यानवे इक्कीस की एक हासिल दो हो गया, इक्कीस तिहैया तिरसठ हो जाएगा, तिरसठ चौंसठ पैंसठ हो गया। यानी दोस्तों बारह की घात दस गुणे पंद्रह की घात बीस में विषम गुणनखंडों की कुल संख्या कितनी है तो छह सौ इक्यावन है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन आपके लिए है, उसे सॉल्व करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दोस्तों आपको बताना है कि एक हज़ार में, ठीक है, एक हज़ार में कुल सम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, ठीक है, सम गुणनखंडों की संख्या कितनी है और एक हज़ार में विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है। दोस्तों इसे आप सॉल्व करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक भी किए बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।